Day to में आज हम करने वाले हैं अपने सफ़ेद बालों को काला इस hair पैक की मदद से। ये hair पैक बना है नेचुरल इंग्रेडिएंट से, बिल्कुल नेचुरल hair कलर है। आपके सफ़ेद बालों को काला करेगा और कलर को लॉक करेगा, कलर को इंटैक्ट करेगा आपके स्कैल्प में, आपके hair में, लेंथ में। आज हम बनाने वाले हैं डबल हेयर पैक। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, हम बनाएंगे डबल हेयर पैक जिससे आपके बालों में आएगा पक्का काला रंग, यानी कि जेट ब्लैक कलर। पूरी वीडियो आपको ध्यान से ज़रूर देखना है, एक भी चीज़ मिस मत करिएगा वरना आपको अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, पूरा प्रोसेस आपके साथ शेयर करती हूँ।
Hi guys, welcome back to the channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। Welcome to grey hair series part two यानी कि day two. I hope guys आपने डे वन मेरे साथ फॉलो किया होगा, जिसमें हमने अपने बालों को क्लेंस किया था, साथ ही साथ टिंट ऑफ कलर भी दिया था। आज हम बनाने वाले हैं हेयर पैक, एक स्ट्रॉन्ग सा हेयर पैक जो आपके बालों को बढ़िया सा कलर देगा। नेचुरल हेयर कलर हम बनाएंगे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ। तो ये है डे टू का प्रोसेस। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बताती हूँ इस हेयर पैक को आपको कैसे बनाना है, कैसे लगाना है।
सो गाइज, आज हमें सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी इस डिकोशन की, यानी इस लिक्विड की जो हमने बनाया था लास्ट वीडियो में, यानी डे वन की वीडियो में। डे वन की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो पहले उसे देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसका लिंक आपको दे दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। वैसे इसमें मैंने हिना, बीटरूट वगैरह, आंवला वगैरह मिलाकर इसका डिकोशन बनाया था। डिटेल वीडियो अगर आपको देखना है तो आप पिछली वीडियो में जाकर देख सकते हैं। फिलहाल हम लेंगे एक लोहे का बर्तन, लोहे का वेसल, और इसमें सबसे पहले ऐड करेंगे कॉफ़ी, दो से तीन बड़े चम्मच। ये हम बना रहे हैं हेयर पैक। और इसमें हम ऐड करेंगे आंवला पाउडर सेम क्वांटिटी में और मेहंदी सेम क्वांटिटी में, और इसे हम मिक्स करेंगे इस डिकोशन के साथ जो हमने बनाकर रखा था। फिर से कह रही हूँ दोस्तों, पिछली वीडियो देख लीजिए, डिकोशन डिटेल में बनाकर दिखाया है। वैसे तो आप इसे प्लेन वाटर से भी मिक्स कर सकते हैं, बट इस लिक्विड से जब आप मिक्स करेंगे तो बालों में आएगा डार्क कलर जो पानी से नहीं आएगा, इसीलिए मैं आपको बार बार कह रही हूँ। उस लिक्विड को बनाकर आप फर्स्ट डे ही स्टोर कर लें फ्रिज में अपने, उससे अपने बालों को रिंस करें, स्प्रे करें या फिर इस हेयर पैक में मिलाएं, यानी ज़्यादा क्वांटिटी में पहले ही बना लें और जब हेयर पैक बना रहे हों तो उसी लिक्विड से इसे मिक्स कर लें। या मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसे ओवरनाइट के लिए हम छोड़ देंगे दोस्तों, जैसे सारे हेयर पैक को हम छोड़ते हैं, दस से बारह घंटे कम से कम, और सुबह उसका यूज़ करेंगे। मॉर्निंग में आप देखेंगे इसका कलर कितना ज़्यादा डार्क हो जाएगा। यहाँ पे मैं ऐड करूँगी लेमन जूस। लेमन जूस आपको बताया ही है कि बालों में अच्छा कलर प्रमोट करता है। डायरेक्टली कभी लेमन नहीं लगाना चाहिए, हेयर पैक में या वाटर में मिक्स करके ही लगाइएगा। इससे आपके बालों की कंडीशनिंग भी हो जाएगी, सॉफ्ट एंड सिल्की भी बाल होने वाले हैं और अच्छा सा कलर भी आने वाला है। मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसे अप्लाई करेंगे।
अब सबसे पहले आप मेरे ग्रे hair देख लीजिए, सफ़ेद बाल देख लीजिए, आपको अच्छे से दिखाई दे रहे होंगे सफ़ेद बाल। और मेरे इतने ही ग्रे hair हैं दोस्तों, तो मैं और ज़्यादा नहीं दिखा सकती हूँ, इसी पे एक्सपेरिमेंट करती हूँ और वही आपके साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए, hair पैक को लगाने का तरीका वही है, बिल्कुल ब्लैक सा hair पैक बन चुका है। बिल्कुल वही तरीका है, रूट्स में लगाइए अच्छे से और जहाँ पे आपको ग्रे hair हैं वहाँ पे डबल ट्रिपल कोटिंग कर लीजिए। इसमें दोस्तों मैंने मिलाया है हिना यानी कि मेहंदी, आंवला और साथ ही साथ मिलाया है कॉफ़ी पाउडर। ये तीनों ही चीज़ें बालों को ब्लैक करने में, डार्क कलर देने में मदद करती हैं। मैं चाहूँ तो बहुत सारे फैंसी इंग्रेडिएंट्स डाल सकती हूँ, बट मैं यही सब बेसिक चीज़ें यूज़ करना चाहती हूँ जो आपके पास ऑलरेडी अवेलेबल हों। अभी लॉकडाउन में आपको बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलेंगी क्योंकि शॉप्स वगैरह क्लोज़ हैं। तो तीन बेसिक इंग्रेडिएंट्स से मैंने इस hair पैक को बनाया है विद डिकोशन। डिकोशन में जो चीज़ें ऐड की हैं, लिक्विड में जो चीज़ें ऐड की हैं वो ज़रूर ऐड करिएगा। लगाने के बाद शावर कैप पहन लीजिए। शावर कैप के बाद आपको इसे तीन घंटों के लिए कम से कम छोड़ देना है दोस्तों। उसके बाद प्लेन वाटर से वॉश करना है। वॉश करने के बाद देखेंगे ऐसा ब्राउनिश सा टेक्सचर हो जाएगा आपके बालों में। ये देखिए, हल्के ग्रे भी दिख रहे हैं, एक ब्राउन सा टिंट भी आ गया है। अब हम बनाएंगे अपना सेकेंड hair पैक जो करेगा बालों को ब्लैक, बालों को देगा जेट ब्लैक कलर। अब सेकेंड hair पैक में हम यूज़ करेंगे ऑर्गेनिक इंडिगो पाउडर का। उसी hair पैक में उसी hair पैक को थोड़ा सा रख लीजिए और सेम hair पैक में आप इस इंडिगो पाउडर को मिला दीजिए। आप चाहें तो सिर्फ इंडिगो को भी गर्म पानी से मिलाकर लगा सकते हैं। मैंने इस hair पैक को थोड़ा सा रख लिया था। तो जिस दिन आप मेहंदी वाले hair को वॉश करेंगे, सेम डे ही आपको इंडिगो का hair पैक लगाना है। अगर आप बहुत ज़्यादा थक गए हैं, टायर्ड हो गए हैं hair पैक लगाने से, तो आप नेक्स्ट डे भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट ऑयलिंग आपको नहीं करना है, प्लेन वाटर से वॉश करना है, फिर नेक्स्ट डे इंडिगो का प्रोसेस करना है। सेम मेहंदी वाले डे भी कर सकते हैं, उसके एक दिन बाद भी कर सकते हैं। इस hair पैक में ही मैंने दो से तीन चम्मच इंडिगो पाउडर मिलाया है, जितना मैंने मेहंदी मिलाया था, और गर्म पानी के साथ इसे हम मिक्स करेंगे। स्मूथ सा लम्प फ्री पेस्ट बना लेंगे और तुरंत से इसे लगाना है, रखना नहीं है। जैसे ही आप मिक्स करेंगे इसके बाद ही आपको इसे लगा लेना है, अप्लाई कर लेना है अच्छे से। आप चाहें तो सिर्फ ग्रे hair पे भी इंडिगो का एप्लीकेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहें तो सिर्फ ग्रे hair पे भी आगे आगे लगा सकते हैं और चाहें तो पूरे बाल में भी लगा सकते हैं। इंडिगो दोस्तों, बहुत सारे लोगों को मिथ है कि इंडिगो हार्मफुल होता है, इंडिगो से इरिटेशन होती है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है, अगर इंडिगो में ऐसी कोई प्रॉब्लम होती तो ये मुझे भी सूट नहीं करता। मुझे भी केमिकल बेस्ड चीज़ें सूट नहीं करती हैं, तो अगर इसमें कोई भी केमिकल होता तो एक साल से मैं इंडिगो यूज़ कर रही हूँ, मुझे भी ज़रूर रिएक्ट करता। तो ऐसा कोई भी दिक्कत नहीं है। इंडिगो से आपके बाल और ज़्यादा सफ़ेद नहीं होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, जितने हैं उतने ही होते हैं और बिल्कुल जेट ब्लैक सा कलर रहता है। जब आप मेहंदी लगाते हैं तो वो कलर नहीं मिलता जो इंडिगो लगाने से मिलता है। तो बेझिझक होकर आप इसे यूज़ करें। लगाने के बाद दो से तीन घंटे कम से कम छोड़ दें ताकि अच्छे से इंडिगो अपना कलर रिलीज़ कर सके।
और उसके बाद ही प्लेन वाटर से वॉश करिएगा, शैम्पू मत करिएगा। ऑयलिंग करना है आपको रात को और नेक्स्ट डे ही शैम्पू करना है। इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैंने यूज़ किए हैं ये आपके बालों को बिल्कुल ड्राई भी नहीं करेगा। यहाँ मैं सिर्फ पानी से वॉश करके आ रही हूँ और बालों में आप कलर देख सकते हैं। अभी सात से आठ घंटे इंडिगो और अपना कलर रिलीज़ करता है, तो ऑयलिंग मत करिएगा, रात को ही ऑयलिंग करिएगा। नेक्स्ट डे मैं आपको बताऊंगी कि आपको क्या करना है। ऑयलिंग आप सेम डे भी कर सकते हैं, नेक्स्ट डे भी कर सकते हैं। डे थ्री में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह से बालों में कलर को लॉक करना है, ऑयलिंग करना है इस हेयर पैक के बाद। फिलहाल आप मेरे बालों का कलर देख सकते हैं, अभी और भी ज़्यादा कलर रिलीज़ करेगा इंडिगो सात से आठ घंटों तक। तो इसी तरह अपने बालों को रहने दें और नेक्स्ट डे का प्रोसेस का वेट करें।
Day one and day two follow करने के बाद ही आपको डे थ्री फॉलो करना है गाइस। तो अगर अभी तक आपने डे वन फॉलो नहीं किया है, पहले डे वन करिए, डे टू का प्रोसेस फॉलो करिए, उसके बाद ही डे थ्री पर आइएगा, तभी आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। ये सीरीज आपको पसंद आ रही है तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। मैं भूल जाती हूँ कहना, और आप लोग लाइक नहीं कर रहे हैं आजकल, शेयर नहीं कर रहे हैं, कमेंट नहीं कर रहे हैं, क्यों भाई? मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ तो आप भी मुझे थोड़ा सा मोटिवेट करिए, लाइक एंड शेयर करिए, प्यारे प्यारे कमेंट्स दीजिए, इसे फॉलो करिए और अपने पिक्चर्स मेरे साथ इंस्टाग्राम पे शेयर करिए। चलिए मिलती हूँ फ्राइडे को इस सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.